नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग संपूर्ण मुगल काल को पढ़ेंगे। इस वीडियो के बाद बाबर अकबर आपको परेशान नहीं करेगा, क्योंकि आज हम लोग उसका पोस्टमार्टम करने वाले हैं। उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मुगल काल मुगल काल का जो समय है वो 1526 ईस्वी से अठारह ईस्वी के बीच के समय को मुगल काल कहते हैं। चलिए पहला प्रश्न कहता है कि मुगल वंश का संस्थापक कौन था? मुगल वंश का संस्थापक कौन था? बाबर। मुगल वंश की नींव बाबर ने रखी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली? तो लोदी वंश के। लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को परास्त कर 1526 ईस्वी में बाबर ने मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? शेर शाह सूरी ने। भारत में ग्रांड ट्रंक रोड शेर शाह सूरी ने बनवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? बुलंद दरवाजा का। गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण कराया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आइन ए अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति किसके द्वारा लिखी गई थी? तो अबुल फजल। आईने अकबरी अबुल फजल की कृति है। चलिए नेक्स्ट करते हैं, 6 अप्रैल पंद्रह ईस्वी को पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच हुई थी? तो अकबर और हेमू के बीच। 6 अप्रैल पंद्रह ईस्वी को पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर और हेमू के बीच हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीन ए इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? अकबर के। अकबर के द्वारा दीन ए इलाही नामक नया धर्म शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मुस्लिम प्रसिद्ध मुस्लिम शासक शासिका चांद बीबी जिसने बरार को अकबर को सौंपा किस राज्य से संबंधित थी? तो अहमदनगर से। प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी जिसने बरा बरार को अकबर को सौंपा अहमदनगर से संबंधित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? अकबर ने। अकबर ने मनसबदारी प्रणाली को प्रारंभ किया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? अकबर। अकबर का दरबारी महान संगीतज्ञ तानसेन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मुगल काल की राजभाषा कौन थी? फारसी। मुगल काल की राजभाषा फारसी थी। नेक्स्ट है, सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? अकबर। अकबर द्वारा सती प्रथा का भर्त्सना किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, चूंकि मुगल काल थोड़ा लंबा टॉपिक है इसलिए कुछ ज़्यादा समय लग सकता है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बिना स्किप किए हुए देखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस युद्ध से भारत में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी? तो पानीपत का प्रथम युद्ध। क्योंकि पानीपत का प्रथम युद्ध में ही लोदी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को पराजित कर भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी बाबर ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मुगल चित्रकारी ने किसके शासनकाल में पराकाष्ठा या चरम उत्कर्ष प्राप्त किया? तो जहांगीर के। चूंकि ऐसा माना जाता है कि जहांगीर का शासनकाल में चित्रकला चरम पर थी और उसे चित्रकारी, महान चित्रकार के रूप में भी जहांगीर जाना जाता था, क्योंकि जहांगीर के दरबार में चित्रकारियों की कोई कमी नहीं थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी? तो अबुल फजल ने। अबुल फजल ने अकबर की जीवन कथा लिखी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस मुगल शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपनी डायरी में दिया? बाबर ने। बाबर ने बाबर नामक मुगल शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपने डायरी में दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, शेरशाह की महानता का घोतक क्या है? प्रशासनिक सुधार। प्रशासनिक सुधार शेरशाह की महानता का घोतक है प्रशासनिक सुधार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुमायूं नामा किसने लिखा था? गुलबदन बेगम ने। गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अकबर के शासनकाल में, अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता है? तो रज्मनामा। रज्मनामा महाभारत का फारसी में किया गया अनुवाद का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को गिराया? मोहम्मद शाह ने। मोहम्मद शाह ने मुगल मोहम्मद शाह नामक मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को गिराया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन अंतिम मुगल सम्राट थे? बहादुर शाह द्वितीय।
मुगल सम्राट, अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय था, जिसे बहादुर शाह ज़फ़र के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? टोडरमल। टोडरमल अकबर के शासनकाल में भू राजस्व अधिकारियों का उत्तराधिकारी था, उत्तरदायी था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अकबर द्वारा बनवाए गए उपासना भवन या पूजा गृह का क्या नाम था? तो इबादत खाना। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? अकबर के। अकबर के शासनकाल में संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासनकाल से संबंधित थे? तो अकबर के। रामचरितमानस के लेखक कौन हो जाएगा? तुलसीदास, और तुलसीदास अकबर के शासनकाल से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक था? तो फरगना का। बाबर फरगना का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किसने मुगल सम्राट किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? तो शाहजहां ने। शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित करने वाला पहला शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अकबर के युवावस्था में उसका संरक्षक कौन था? बैरम खां। बैरम खां संरक्षक था अकबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस स्थान पर नादिर शाह ने चढ़ाई नहीं की थी? तो कन्नौज पर। कन्नौज पर नादिर शाह चढ़ाई नहीं कर पाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किसने ऐसे किसने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परस्पर की शुरुआत की थी? तो बाबर ने। बाबर ने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परंपरा की शुरुआत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? महेश दास को। महेश दास को ही बीरबल की उपाधि दी गई थी और बीरबल अकबर के दरबार में रहता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, औरंगजेब ने औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया क्योंकि उसे अपने शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े। औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवा पाए थे क्योंकि उनके शासनकाल में निरंतर युद्ध होता रहता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ? तो औरंगजेब का। औरंगजेब ऐसा मुगल सम्राट था जिसका राज्याभिषेक दो बार हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रैंड ट्रंक सड़क जोड़ती है कलकत्ता व अमृतसर को। कलकत्ता और अमृतसर को ग्रैंड ट्रंक सड़क जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि 1526 ईस्वी में लड़ी गई पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर से कौन पराजित हुआ था? इब्राहिम लोदी पराजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? सासाराम में। शेर शाह सूरी का मकबरा सासाराम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? कलानौर में। अकबर का संरक्षक कौन था? तो बैरम खां था। गुरु अर्जुन देव समकालीन थे। गुरु अर्जुन देव जहांगीर के समकालीन थे और जहांगीर ने बाबा गुरु अर्जुन देव को ज़िंदा चुनवा दिए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया? सिसोदिया वंश ने। सिसोदिया वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? औरंगज़ेब को। औरंगज़ेब को आलमगीर के नाम से भी जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सम्राट अकबर द्वारा किसको जर्री कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? मोहम्मद हुसैन को। सम्राट अकबर द्वारा मोहम्मद हुसैन को जरी कलम की उपाधि दी गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि बाबर ने पहली बार पश्चिम से कहाँ होकर भारत में प्रवेश किया? तो पंजाब में। बाबर ने पंजाब में आकर पंजाब में आकर वहीं बस गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में ही हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि फैजी किसके दरबार में रहा? अकबर के। टोडरमल भी अकबर के दरबार में रहता था और फैजी भी अकबर के दरबार में रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की? तो शेर शाह के। शेर शाह के समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसने चौसा की लड़ाई में हुमायूं को पराजित किया? तो चौसा की लड़ाई सन पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था और हुमायूं को पराजित कर दिया था शेर शाह ने। चौसा की लड़ाई पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में शेर शाह और हुमायूं के बीच हुआ, जिसमें हुमायूं पराजित हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हुमायूं का मकबरा कहाँ है? दिल्ली में। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? हुमायूं ने दो बार शासन किया हुमायूं ने। और कौन ऐसा मुगल शासक है जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ? ये भी क्वेश्चन पीछे करवाए हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि भारत में बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? औरंगाबाद में। बीबी का मकबरा औरंगाबाद में स्थित है। नेक्स्ट है, फतेहपुर सीकरी स्थित लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती के मकबरे को किसने संगमरमर का करवाया? जहांगीर ने। जहांगीर ने फतेहपुर सीकरी स्थित लाल अस्थिर लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती के मकबरे को संगमरमर का करवाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस मुगल शासक को पहले आगरा में दफनाया गया, बाद में उसकी एक अफगान विधवा शव को काबुल ले गई और वहीं एक बाग में दफनाया गया? तो बाबर को। बाबर को आगरा में दफनाया गया, बाद में उसकी अफगान विधवा शव को काबुल ले गई। समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस युद्ध को जीतने के बाद शेर शाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? तो बिलग्राम का युद्ध। बिलग्राम का युद्ध। बिलग्राम के युद्ध को जीतने के बाद शेर शाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, शाहजहां ने किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? आगरा में। शाहजहां मोती मस्जिद आगरा में बनवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया? औरंगजेब ने। औरंगजेब ने जजिया नामक कर पुनः लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर के शासनकाल में अमल गुजार नामक अधिकारी का क्या कार्य था? अकबर के शासनकाल में अमल गुजार का कार्य था भूमि राजस्व का मूल्यांकन और संग्रह करना, भूमि राजस्व का मूल्यांकन और संग्रह करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? तो पुरंदर की संधि, पुरंदर की संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल प्रशासन में मुहतसिब क्या था? तो लोक आचरण अधिकारी था। मुहतसिब क्या था? लोक आचरण अधिकारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस वर्ष वैसाखी के दिन तेरह अप्रैल को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव रखी थी? तो सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में वैसाखी के दिन तेरह अप्रैल को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव रखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा मुगल बादशाह पहले तो अंग्रेज का कैदी रहा और बाद में जीवन पर्यंत मराठों का पेंशन भोगी रहा? शाह आलम द्वितीय। शाह आलम द्वितीय पहले अंग्रेजी का कैदी रहा और बाद में जीवन पर्यंत मराठों का पेंशन भोगी रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण में किसके शासन में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैला? तो औरंगजेब के शासनकाल में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र यानी कि दक्षिण तक फैला। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मुगल काल में किस बंदरगाह को बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था? तो सूरत को। सूरत को बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन था? अब्दुल हमीद लाहौरी शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहासकार था। शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहासकार था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीन पनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई? तो हुमायूं। हुमायूं की मृत्यु जो हुई थी वो दीन पनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह के दुर्भाग्य पर व्यंग्य करते हुए लेन पुल ने लिखा है? लेन पुल ने लिखा है, वह जीवन भर ठोकरें खाता रहा और ठोकर खाकर ही उसके जीवन का अंत हुआ हुमायूं का। तो हुमायूं के बारे में लेनपुन ने कहा है कि वह जीवन भर ठोकरें खाता रहा और ठोकर खाकर ही उसके जीवन का अंत हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मुगल प्रशासन में मदद ए मास, मदद ए मास इंगित करता है विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि को। मदद ए मास का मतलब होता था विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि। नेक्स्ट, दास्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया? अब्दुस समद द्वारा। अब्दुस समद द्वारा दास्तान ए अमीर हमजा का चित्रण किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस सुल्तान ने पहले हजरत ए आला की उपाधि अपनाई? हजरत ए आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान की, तो शेर शाह सूरी ने। शेर शाह सूरी ने हजरत आला की उपाधि अपनाई और फिर बाद में सुल्तान की। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस मुगल बादशाह को वजीर गाजी उद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया? तो शाह आलम द्वितीय को। शाह आलम द्वितीय को वजीर गाजी उद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मसनवी जो बाबर द्वारा मुस्लिम कानून के नियमों का संग्रह है क्या कहलाता है? तो मुबाइन। मुबाइन। मसनवी जो बाबर द्वारा मुस्लिम कानून के नियमों का संग्रह है मुबाइन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, औरंगजेब द्वारा चलाए जिहाद का अर्थ दार उल इस्लाम। औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का मतलब दार उल इस्लाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहां ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो ए एल श्रीवास्तव ने, ए एल श्रीवास्तव ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग माना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था शेर शाह ने। शेर शाह ने पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मयूर सिंहासन जिसे तख्त ए हाउस के नाम से भी जानते हैं, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? मोहम्मद शाह रंगीला। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि किसने हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला सर्वप्रथम समन्वय देखने को मिलता है? तो शेर शाह के मकबरे में। शेर शाह के मकबरे में हिंद तथा ईरानी वास्तुकला का समन्वय देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? फरीद खां। शेर शाह के बचपन का नाम था फरीद खां। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो उनकी सैन्य कुशलता। पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण था उसकी सैन्य कुशलता। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह को उसके पिता हसन खान ने एक जाग जागीर के प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया था। वह जागीर को कौन था? तो सहसराम सासाराम। सासर सासाराम की जागीर शेरशाह को उसके पिता हसन खान ने सौंपा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि जाब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो शेरशाह की। जाब्ती प्रणाली शेरशाह की उपज थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाबित का संबंध किससे था? राज्य कानून से। जवाबित का संबंध राज्य कानून। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? कंधार। ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? कंधार। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुमताज महल का असली नाम था अर्जुमंद बानो बेगम। अर्जुमंद बानो बेगम मुमताज महल का। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? औरंगजेब को। औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। नेक्स्ट, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो पंचमहल। पंचमहल बौद्ध विहार की तरह है जो अकबर द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर था, उनके पिता का नाम क्या था? तो अकबर शाह द्वितीय। अकबर शाह द्वितीय था मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के पिता का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस गृह से स्थापित किए वह था कछवाहों से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, औरंगज़ेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वे थे गोलकुंडा एवं बीजापुर। गोलकुंडा एवं बीजापुर को औरंगज़ेब ने जीत लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी? जहांगीर ने। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगलों ने नवरोज त्योहार लिया पारसियों से। पारसियों का नवरोज त्योहार पवित्र माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? द्वितीय ताजमहल तो राबिया उद्रौनी का मकबरा या बीबी का मकबरा जो है वो द्वितीय ताजमहल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो औरंगज़ेब के। औरंगज़ेब के औरंगज़ेब मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस इतिहासकार ने अकबर द्वारा प्रतिपादित दीन ए इलाही को एक धर्म कहा? तो अबुल फजल ने। अबुल फजल अकबर के दरबार में रहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनवार ए सुहैली ग्रंथ किसका अनुवाद है? तो पंचतंत्र का। अनवार ए सुहैली ग्रंथ पंचतंत्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन, धर्मत का युद्ध जो अप्रैल सोलह सौ अंठावन में हुआ किनके बीच लड़ा गया था? औरंगज़ेब और दारा शिकोह के बीच। औरंगज़ेब और दारा शिकोह के बीच धर्मत का युद्ध अप्रैल सोलह सौ अंठावन ईस्वी में लड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था? तो मंसूर था। मंसूर था जहांगीर के दरबार में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण गुलबदन बेगम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है ग्वालियर में। तानसेन का मकबरा स्थित है ग्वालियर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलबदन बेगम पुत्री थी, बाबर की पुत्री थी गुलबदन बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो सरकार। नेक्स्ट वीवीआई क्वेश्चन है कि मुगल प्रशासन में जिले को सरकार के नाम से जाना जाता है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट जरूर करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगज़ेब जिम्मेदार है? तो गुरु तेग बहादुर। गुरु तेग बहादुर की मृत्यु के लिए औरंगज़ेब जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद ने क्या नाम रखा? तो बाबर ने। भारत के मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद ने अपना नाम बाबर रखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद जिसके दर्शन में हुआ वह है फैजी, यानी कि फैजी के निर्देशन में हुआ महाभारत का फारसी अनुवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली का प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? शाहजहां ने। दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? शाहजहां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली मुसलमान किस मुसलमान विद्वान का हिंदी साहित्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण योगदान है? तो अब्दुल रहीम खान खाना का।
अब्दुल रहीम खान खाना का हिंदी साहित्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण योगदान है और अब्दुल रहीम खान खाना मुसलमान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अकबर द्वारा बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती है फतेहपुर सिकरी में। अकबर द्वारा बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें फतेहपुर सिकरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह में हुआ के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो राणा प्रताप को अपने अधीन लाना। हल्दी घाटी के युद्ध का मुख्य उद्देश्य राणा प्रताप को अपने अधीन लाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल सम्राट अकबर के समय प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? तो दसवंत। अकबर के समय प्रसिद्ध चित्रकार दसवंत था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह ने असरफी रुपया दाम नाम नए सिक्के चलवाए, वे जिन धातुओं से बने होते थे वे है सोना, चांदी और तांबा। शेरशाह ने असरफी जो सोना से बना था, रुपया चांदी से और दाम तांबा का बना होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर के शासन काल में पुनर्गठित केंद्रित प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक भाग का प्रमुख था मीर बख्शी। अकबर के शासन काल में प्रशासन का सैनिक प्रमुख था मीर बख्शी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अकबर की कब्र को खोदकर राजा राम ने हड्डियों को जला दिया। अकबर की कब्र को खोदकर उसकी हड्डियों को जला दिया राजा राम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान था असीरगढ़ विजय। अकबर का अंतिम विजय असीरगढ़ विजय। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि अकबर ने नवरत्न में से एक बीरबल जी किस अभियान के समय मारे गए थे? यूसुफजाइयों के विद्रोह को दबाते समय। यूसुफजाइयों के विद्रोह को दबाते समय अकबर के नवरत्न में बीरबल की मृत्यु हो गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि अकबर ने किसे कविराज की उपाधि दी थी? तो बीरबल को। अकबर ने बीरबल को कविराज की उपाधि दी, दी थी और अकबर के समय में सबसे प्रसिद्ध जो दरबारी था वो बीरबल ही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जहांगीर के निर्देश पर किसने अबुल फजल की हत्या कर दी? वीर सिंह बुंदेला ने। वीर सिंह बुंदेला ने अबुल फजल की हत्या कर दी जहांगीर के कहने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि जहांगीर की शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, वह अंतिम रूप से जजिया कर समाप्त करने वाला मुगल बादशाह था मोहम्मद शाह रंगीला। मोहम्मद शाह रंगीला जो था वो जजिया कर समाप्त करने वाला मुग, अंतिम मुगल साम्राज्य सम्राट था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबरनामा किसने लिखा? अबुल फजल। अकबरनामा रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एतमाद उद दौला। एतमाद उद दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया? नूरजहां ने। एतमाद उद दौला का मकबरा नूरजहां ने बनवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजपुताना के राज्यों में से किस एक ने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी? तो मेवाड़ ने। मेवाड़ के शासकों ने राजपुताना के राज्यों में से अकबर की संप्रभुता स्वीकार करने से इनकार कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? शेर शाह ने।
शेरशाह ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल सम्राट औरंगज़ेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो वीणा, वीणा औरंगज़ेब बजाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जहांगीर को कहाँ दफनाया गया? लाहौर में। जहांगीर को लाहौर में दफनाया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिनको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? हरि विजय सूरी। हरि विजय सूरी को, हरि विजय सूरी जो, जो थे वो जैन आचार्य थे, उनको अकबर ने बहुत सम्मानित किए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का बादशाह कौन था? तो Akbar. British East India company का जिस समय गठन हुआ था उस समय भारत का जो बादशाह था वो अकबर था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जहांगीर के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया? तो पीटर मुंडी। पीटर मुंडी जो थे उस शाह, सॉरी, शाहजहां के काल में पीटर मुंडी भारत आए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि अकबर ने दीन ए इलाही प्रारंभ किया पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में। पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में दीन ए इलाही धर्म अकबर द्वारा शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया? तो शेरशाह के द्वारा, शेरशाह सूरी के द्वारा दिल्ली का पुराना किला बनवाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अपने पूर्वजों की उपाधि मिर्जा को त्याग कर बाबर ने कौन सी उपाधि धारण की? तो पादशाह की। अपने पूर्वजों की उपाधि मिर्जा जो था उसको त्याग दिया और बाबर ने पादशाह की उपाधि धारण की। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अफगानों की शक्ति को बाबर ने किस युद्ध में कुचला? तो घाघरा के युद्ध में। घाघरा के युद्ध में अफगानों की शक्ति को बाबर ने पूरी तरह से बुरी तरह से कुचल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बाबर की उदारता के कारण उसे कौन सी उपाधि दी गई? तो कलंदर की। कलंदर की उपाधि बाबर को दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि बाबर ने युद्ध में किस रण पद्धति को अपनाया? तुलगमा। तुलगमा रण पद्धति के द्वारा ही बाबर सभी विजय को जीतते चला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत विजय के उपलक्ष्य में बाबर से कोहिनूर हीरा किसे प्राप्त हुआ? हुमायूं को। कोहिनूर हीरा हुमायूं को प्राप्त हो गया बाबर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुमायूं से सहायता की याचना हेतु किसने उसे राखी भेजी? तो राजमाता कर्णवती। राजमाता कर्णवती चित्तौड़ की थी, उसी ने हुमायूं से सहायता की याचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अबुल फजल ने हुमायूं को क्या कहकर संबोधित किया? इंसान ए कामिल। अबुल फजल ने हुमायूं को इंसान ए कामिल की नाम से पुकारा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शासक ने स्वयं ही सुल्तान उल अद्दल की उपाधि धारण कर ली? तो शेरशाह ने। शेरशाह ने स्वयं सुल्तान उल अद्दल की उपाधि धारण की। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, शेरशाह ने कौन सा नया सिक्का प्रचलित किया? तो रुपया, रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्कों पर शेरशाह का नाम और पद किस लिपि में लिखे गए थे? देवनागरी लिपि में। सिक्कों पर शेरशाह का नाम और पद देवनागरी लिपि में लिखे गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह द्वारा बनाई गई सत्रह सौ सरायों का प्रबंध कौन करता था? तो सिकदार करता था, सिकदार। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि अकबर की माता का नाम क्या था? हमीदा बानू बेगम। नेक्स्ट है कि अकबर के राजकवि तथा प्रसिद्ध संगीतकार कौन थे? तो तानसेन, तानसेन आत्माराम पांडुरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर ने मालवा पर विजय कब प्राप्त की? पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में। नेक्स्ट पंद्रह सौ इकसठ में मालवा का शासक कौन था? बाज बहादुर, बाज बहादुर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि शाहजहां का रत्न जड़ित सिंहासन किस नाम से जाना जाता है? तो तख्ते हाउस। शाहजहां का रत्न जड़ित सिंहासन किस नाम से जाना जाता है? तख्ते हाउस। नेक्स्ट, तख्ते हाउस में कौन सा हीरा जुड़ा हुआ था? तो कोहिनूर हीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सिक्कों पर कलमों का लिखा जाना किसने बंद कराया? औरंगजेब ने। औरंगजेब ने सिक्कों पर कलमों का लिखा जाना बंद करवा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुसलमानों पर लगने वाले किस कर को बाबर ने समाप्त कर दिया? तमगा। तमगा कर को बाबर ने मुसलमानों पर लगने जो लगता था उसे समाप्त कर दिया। नेक्स्ट कर लेते हैं कि मुबैयान नामक पद शैली का विकास किसने किया? बाबर ने। मुबैयान नामक पद शैली का विकास बाबर ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए जान दे दी, किसने कहा? तो लेनपुल ने। लेनपुल ने कहा था। ये क्वेश्चन रिपीटेड है, पीछे भी देखे हमने। नेक्स्ट करते हैं कि नुसरत शाह को पराजित करने के पश्चात शेर खान ने कौन सी उपाधि धारण की? तो हजरत आला की। हजरत आला की उपाधि धारण कर ली शेर खान ने नुसरत शाह को पराजित करने के बाद। नेक्स्ट करते हैं कि शेर शाह के मकबरे को ताजमहल से भी सुंदर किसने कहा? तो कनिंघम ने। कनिंघम ने शेर शाह के मकबरे को ताजमहल से भी सुंदर बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि बुद्धिमत्ता और अनुभव में वह दूसरा हैदर कौन था? शेरशाह के बारे में किसने कहा? तो अब्बास खान ने कहा, बुद्धिमत्ता और अनुभव में दूसरा हैदर शेरशाह के बारे में कहा। नेक्स्ट करते हैं कि गुजरात विजय की याद में अकबर ने किस इमारत का निर्माण करवाया? तो बुलंद दरवाजा, और बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, दक्षिण का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है? खान देश को। दक्षिण का प्रवेश द्वार खानदेश को। नेक्स्ट करते हैं, औरंगजेब ने सती प्रथा पर कब प्रतिबंध लगाया? सोलह ईस्वी में। औरंगजेब ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया सोलह में। नेक्स्ट करते हैं, अकबर के शासनकाल में प्रधानमंत्री को किस नाम से जाना जाता था? तो वकील के नाम से। नेक्स्ट है कि सैन्य विभाग का मुखिया कौन होता था? तो मीर बख्शी। सैन्य विभाग का मुखिया होता था मीर बख्शी। और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि 40 स्तंभों वाला एक विशाल किला कहाँ स्थित है? 40 स्तंभों वाला विशाल किला इलाहाबाद में स्थित है। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आए तो इसे लाइक करें और अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।